तो अभी मैंने ऐसी एक काफी interesting experiment किया कुछ camera settings के साथ in manual mode तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ वो एक quick video में share किया जाए so experiment किया था basically मैंने पहले एक lighting condition के इसाब से एक frame set किया और वहाँ पे जो मैंको camera settings दे रहा था वो मैंने note down करी so वो जो settings थी let me share it with you guys 1 by 80th of a second shutter speed f5.6 and ISO 800 अब इस test में जो मैं lens उस कर रहा था वो था Canon का 24-70 f2.8 आप कोई भी lens उस करके experiment कर सकते हो ज़रूरी नहीं है आपको एक expensive lens चाहिए but इससे आपकी fundamentals clear हो जाने चाहिए so basically यहाँ पे f5.6 में को मिल रहा था जबकि मेरा जो lens है वो f2.8 तक जा सकता है so इस experiment पे मैंने क्या किया जो camera ने में को auto mode में settings दी अब 5.6 से मैं f2.8 पे अपने aperture को ले के आया अब यहाँ पे सबसे पहले मैंने अपने जो mode dial को auto mode से manual mode पे switch करा जो की पहला step है obviously अब उसके बाद मैं 5.6 में को नहीं चाहिए because मेरा lens f2.8 है and में को यहाँ पे bokeh effect चाहिए था अब जब मैं f5.6 f2.8 पे लेके आया अपने exposure को मेरा जो exposure है वो 2 stop से bright हो रहा है overexpose हो रहा है अब उसको compensate करने के लिए मैंने आपे गया किया मैंने अपनी shutter speed को 2 stop से increase कर दिया तो जो मेरी shutter speed 1 by 80 थी उसको पहले मैंने double किया 1 by 160 then एक stop और increase किया जो है 1 by 3 20th of a second तो मेरी 2 stop से shutter speed मैंने fast कर दी so that जो 2 stop से मेरी image bright हो रही थी वो वापस same exposure आ सके तो अब यहाँ पे आप जो comparison देख रहे हो पहली image है जो auto mode मेरे को camera ने suggest किया 1 by 80 5.6 and ISO 800 बट मेरे को चाहिए था मेरे को f 2.8 वाद effect चाहिए so मैंने वो achieve किया manual mode में बस यहाँ पे मैंने aperture को जब 2.8 पे किया तो जो image bright हो रही थी उसको वापस same exposure लाने के लिए मैंने 2 stop से shutter speed fast कर दी अब यहाँ पे second scenario क्या हो सकता है आप assume कर रहोगे ISO इतना high है 800 उसमें grains आने की chances रहते हैं yes वो चीज है तो अब मेरी इस situation में जो मेरा subject है वो steady है वो move नहीं हो रहा और मेरा camera tripod पे था तो I can afford 1 by 80 of a second का shutter speed अब यहाँ पे मैं अगर F5.6 को 2.8 पे लेके आया जब जैसे मैंने पता है मेरी image 2 stop से overexpose हो रही थी पहले scenario में मैंने shutter speed को fast कर दिया इस scenario में shutter speed वो ही रखेंगे 1 by 80 of a second but मैं अपने ISO को 2 stop से नीचे लेके आ जाऊँगा so मैं 800 से 400 एक stop 400 से 200 अब मैं ISO 800 के जगा ISO 200 पे shoot करूँगा F2.8 और shutter speed 1 by 80th of a second और यहाँ पे आप comparison देख सकते हो मेरा exposure सेम रहा तो दोनों situations में मैं अगर मेरी shutter speed को उसे जाब से set करना चारा हूँ वो भी adjust कर सकता हूँ ISO को भी मैं नीचे ला सकता हूँ 5.6 से 2.8 पे आके यहाँ मैं shutter speed और ISO दोनों को एक एक stop adjust करके उसे साब से अपने exposure को maintain कर सकता हूँ यह था एक छोटा experiment जो मैं आपके साथ share करना चाता था कि कैसे आप manual mode में अपनी settings के साथ play करके as per your need आप उस exposure को maintain कर सकते हो so friends यह दा इस वीडियो में I hope आपको इस वीडियो इंफोर्मेटिव लगी या इंट्रेस्टिंग लगी do leave a comment and like the video और हम मिलते आगे इसे तरह इंट्रेस्टिंग इंफोर्मेटिव वीडियो में तब तक take care and keep clicking कर दो कर दो